दोस्तों आज की कहानी हैं भावी नहीं बदली सोटी उनके हालात बदल गए हैं दोस्तों कहानी सरू करने से पहले अगर आपने हमारे सैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं तो सबस्क्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास पौंसे हर नया वेडियो अरे बहु कब से तुम्हारी सोटी बेहन का फोन आ रहा हैं तुम्हारे मोबाइल पर एक बार देख लो खाना बनाने की तैयारी थोड़ी देर बाद में कर लेना जब से तुम माई के जाकर आई हो तब से लगता है सायद अपनी सोटी बेहन से बात नहीं कर पाई हो अभी तक घर के काम तो सारी दिन सलते रहेंगे एक बार बात कर लो अपनी बेहन से वह भी तो कापी दिनों से माई के नहीं जा पार रही हैं इसलिए हो सकता हैं तुम से बात करके अपने माई के की यादों को ताजा करना सहार रही हो वहां के हाल साल जान कर तुम दुनों का तुम्हारी माई के जाने के बाद वैसे भी अब कभी कभी ही माई के जाना हो पाता हैं तुम भी इस बार कापी दिनों बाद माई के जाकर आई हो इसलिए तुम्हारी सोटी बेहन उतावली हो रही हैं तुम से माईके के समासार जानने के लिए जाओ पहले उससे बात कर लो सरीता जी ने अपनी बहु रीना के हातों से सबजी की टोकरी लेते हुए कहा रीना अपने हात दोकर उनको तोलिये से पहुसती हुई अपने कमरी में आ गई और बैड पर बैट गई रीना ने देखा आज भी कल की तरह उसके फोन पर उसकी सोटी बहन सके मिस्कॉल थे रीना अपनी सोटी बहन टीना के सभाव को बहुत अच्छे से जानती थी जहां रीना एकदम सीधी साधी और मिलन सार थी सब के हालातों को समझ कर उनके दुख दर्द बाटने वाली थी वही टीना तेज और मतलबी सभाव की थी जब तक दोनों की मा जिन्दा थी उन दोनों का हर सोटे मोटे काम में आना जाना लगा रहता था भाई पापा के साथ ही बिजनेस करता था दोनों बाप बेटे ने बिजनेस को खुब अच्चे से संभाल रखा था घर में किसी भी तरकी कोई कमी नहीं थी रिना की मा और उनकी भावी जब भी दोनों बेटियां घर आती उनको खुब सारा सामान देकर विदा करती थी रिना जहां हर बार मा और भावी को इतना खर्षा करने के लिए मना करती वही टीना हर बार माई के जाने पर अपनी नई नई डिमांड रख दैती घर में किसी सीज की कोई कमी नहीं थी इसलिए भावी भी टीना को सोटी लाडली ननद बोल कर कोई भी सीज दैने में कंजूसी नहीं करती थी टीना की पसंद का हर सामान भावी मिनटों में लाकर उसके सामने रख दैती थी और मुस्कुरा कर बोलती और फरमाईए मेरी सोटी लाडली नननद आपकी ख्वाइस को पूरा करना हमारा हक है आखिर बहु बेटियों को दैने से ही तो घर में बरकत आती हैं तबी तो आपके भाई का दंदा इतना अच्छा सल रहा हैं आप लोगों की दुआओं का ही असर हैं भावी से ऐसी बाते सुनकर टीना और जहादा इत्रा जाती और अपनी मा से बोलती सच ही तो कह रही हैं मा भावी अगर बेटियों को स्यार गुना दोगे तो बगवान आपको आठ गुना बना कर वापस दै देगा टीना की इस बात पर सब मुस्क्राकर रह जाते पर कहते हैं ना वक्त हमेशा एक जैसा कहां रहता हैं इस हसते खिल खिलाते संपन परिवार मैं भी दुख मैं अपने दस्तक दै दी थी रिना की मा को एक असाध्य बिमारी ने जकड लिया था रिना की मा आई दिन बिमार रहने लगी थी रिना के भाई और पापा ने रिना की माँ को हर बड़े से बड़े डॉक्टर को दिखाया और उनके इलाज में लखो रुपिय बहा दिये डॉक्टरों को दिखाने के लिए कभी रिना के पापा को कभी भाई को मां के साथ जाना ही पड़ता था सारे दिन होस पिटलों के सक्र में सब बीजी रहने लगे तनाव और अफसाद में दोनों बाप बेटे बिजनेस मैं भी ध्यान नहीं दे पार रहे थे बिजनेस भी दीरे दीरे डाउन होता जा रहा था और उपर से रिना की मां की बीमारी में लखो रुपिया खर्स हो रहा था लखो रुपिये खर्स करके भी रिना की मां को बसाया न जा सका परिवार दुखों और दर्द से तूट सुका था मा के जाने का गम बिजनेस के सौपट हो जाने के गम ने रिना के पापा को भी गुमसुम और बिमार सा बना दिया था भाई अपनी तूटी वुई हिमत वापस करके अकेले ही बिजनेस को संभालने में लगा हुआ था घर की आर्तिक इस्तती कापी कमजोर हो सुकी थी फिर भी रिना की भावी ने हिमत करके घर को संभाल रखा था अपनी दोनों ननद को भी वह हर बार तेवार पर फोन करती मा के जाने के बाद दोनों बहने जब माई के जाती तो भावी का पहले की तरह टीना को कुछ नहीं देना टीना को बहुत अखरता था टीना रिना को सुनाने लगी थी देखो दीदी मा के जाते ही भावी कितनी बदल गई है बस मा के सामने हमारी सापलूसी करती थी ताकि उनकी नजरों में अच्छी बन सके अरे जैसे ही मा गई देखो भावी भी कितनी बदल गई अरे विदागिरी में आज कल भावी डंग की दो साड़ियां भी नहीं देती हैं हमको पहले तो मा के सामने तेल लगाती थी हमारे और दीदी बताईए क्या दूं क्या दूं और अब मा के जाते ही पैसों पर कुंडली मार कर बैट गई रुपे एक भी खर्स नहीं करती हमारे उपर रीना को टीना की बाते सुन कर बहुत गुसा आता वह टीना को बोलती टीना तुझे घर के हालात के बारे में पता नहीं हैं क्या मा के उपर लगो रुपे खर्स हुए हैं भाई का बिजनेस सौपट हो गया हैं पर टीना का तो एक ही जवाब होता रहने दो दिदी इतने सालों से भाईया ही पैसे जमा कर रहे थे ये सब तो नाटक हैं उनके ताकि हम लोगों के उपर पैसा नहीं खर्स करना पड़े इन लोगों की नियत ही नहीं रही हैं अब मा के जाने के बाद हम को कुस देने की रीना सहकर भी टीना को कुस नहीं समझा पार रही थी टीना ने तो माई के जाना ही बंद कर दिया था आज रीना जब माई के जकर आई तो रीना समझ गई थी टीना उसको बार बार फोन शिरप ये जानने के लिए कर रही थी की भावी ने माई के से आते हुए उसको क्या दिया इसलिए रीना उसका फोन नहीं उठा रही थी रीना के पास टीना की ऐसी बैकार की बातों का कोई जवाब नहीं था जो लड़की अपने घर के हालातों को नहीं समझ पा रही थी उससे बात करने से रीना को कप्त होने लगी थी रीना ये बाते सोस ही रही थी की तबी वापस टीना का फोन और बज उठा रीना ने न सहाते हुए भी फोन उठा लिया और जैसे उमिद थी वैसा ही टीना ने स्वाल पूस लिया अरे दीदी आपने तो फोन उठाना ही बंद कर दिया महेरा माई के क्या जाकर आ गई शार दिन आपने तो अपनी सोटी बहन से बात करना ही बंद कर दिया अरे आखीर भावी ने आपको ऐसा क्या दै दिया जिसको आप मुझे बताना नहीं सहा रही रीना बोली सब से पहली बात तो सोटी हम माई के अपनों से बिलने जाते हैं भाईया भावी माँ पापा का प्यार दुलार और आसेस इन सब को अपने आंचल में भर कर लाते हैं सामान लेने नहीं जाते हैं पिहर अपनी जड़ों को अपनी प्यार से सिंचने जाते हैं पर तुम क्या समझो इन बातों को तुम्हारे लिए तो माई के जाना मतलब माई के से सामान की गटरी भर कर लाना होता हैं बस तुमने रिष्टों को कभी जजबातों से जोड़ कर देखा ही नहीं सिर्प कीमती सामानों से रिष्टों को जोड़ कर देखा है अरे तुम्हें भावी का तुम्हारे लिए प्यार और अपना पन नहीं दिखता तुम्हें तो बस भावी की दी वुई महंगी महंगी साड़िया नजर आती हैं जो अब वह तुमको नहीं देपा रही हैं उनकी अंखों में सुपा हुआ देर सारा प्यार तुम्हें अपने लिए नजर नहीं आता अरे भावी तो तुम्हें अभी भी वैसे का वैसा कीमती सामान दे देती जब तुम माईके से वापस आती पार सोटी अपने माईके की इस्तती को तु समझो कम से कम तुम बोल रही हो भावी बदल गई हैं मा के जाने के बाद अरे सोटी तुमने कभी ये समझने की कोशिस करी की भावी क्यों बदली हैं अरे सोटी परिस्तत्यों ने उन्हें बदल दिया हैं भावी नहीं बदली हैं उनके हालात बदल गई हैं उन लोगों का घर का खरसा भी बड़ी मुश्किल से निकल पाता हैं भाईया के बिजनेस को वापस खड़ा करने के लिए तुझ को पता हैं क्या सोटी भावी ने अपने गहने तक गिर्वी रख दिये हैं अरे जिस भावी के गहने तक गिर्वी पड़ी हैं उस भावी से तो उसके मुश्किल हालात में साथ देने की बज़ाए सिरप अपने लिए सोस रही हैं अपने कीमती सामान को पाने के लिए सोस रही हैं सच में सोटी तेरी सोस बहुत खराब हैं तो रिष्टों को नहीं सामान को प्यार करती हैं बेटियां लेनदारी करने के लिए माई के नहीं जाती हैं सोटी बलकि खुस्यों की सोगात की देनदारी करने जाती हैं तुने एक बार भी भावी के बारे में नहीं पूसा पर भावी से क्या सोगात मिली तुझे उसके बारे में पूसा तेरी सोस को मैं क्या कहूं सोटी समझ में नहीं आता भावी तेरे बारे में पूस रही थी आज कल टीना फौन भी नहीं करती हैं उसको बोलो कभी अपनी माई के आकर अपनी भावी से भी मिले उस पर प्यार लुटाने का खुब मन करता हैं उदर से रीना की बाते सुन कर टीना रोते हुए फौन पर बोली मुझे माप कर दो दिदी मैंने इन बातों को समझने में देर कर दी आज आपकी कही गई बातों का एक सब्द मेरे दिल में जाकर सिदा मेरे दिल को दुका रहा हैं अपनी सूस पर मैं मेरी मा समान भावी का प्यार अपने लिए कभी क्यों नहीं देख पाई मेरी नजर हमेशा उनके दिये वए समान पर ही क्यों रही मैं भी कल ही भावी से मिलने जाऊंगी दिदी सिर्फ उन से मिलने उनका प्यार और अपना पन लेने मुझे भी आपके जैसे माईके का प्यार बरा एहसास साये सिर्फ ये सामानों की पोटली नहीं सुक्रिया रिना मेरे सोय हुए जजबातों को जगाने के लिए ऐसा बोल कर टीना ने फौन रख दिया रिना को ये सोसकार तसली थी कि सलो टीना को देर से ही सही पर रिष्टों की कदर तो हुई टीना भी रिना की तरह रिष्टों को जजबातों से जोड़ कर देखे गी ना कि सामानों के लेन देन से दोस्तों बहुत से घरों में कुस लड़किया माईके से सिर्फ लेन देन का रिष्टा ही रखती हैं जहां लैन दैन कम हो जाता हैं वहां माईके में भावी को सुनाने में कोई कसर नहीं सोडती हैं पर वह ये नहीं समझती कि कभी कभी माईके के हालात ऐसे हो जाते हैं कि बेटी को सिर्फ आसिस से ही विदा करना पड़ता हैं आखिर लैन दैन के तराजू पर ठीके हुए रिष्टे कभी जज़बातों से नहीं सवर पाते हैं माईके में भावी से मिले हुए प्यार को ही सब से कीमती सीज जिसने समझ ली उसने दुनिया का हर कीमती खजाना पा लिया